खंबंग अनिस्ता मैं जोती आपका स्वागत करती हूँ आपकी अपने यूट्यूब चैनल मोनिंदा नोन में सबसे पहले तो थैंक्यो सो माच आप सब का आपने हमारे हंड्रेट के की फैमिली पूरी करवा दिये इस ते आप सब का दिल से दिल से बहुत ज़्यादा धन्यवाद सो आज मेरा पहला व्लॉग है और हंड्रेट के भी पूरे हो चुके हैं इसलिए हम चलते हैं राजिस्तान के परसिद मंद्रों में से एक तेस दोक मातक करणी के दरबाव तेस दोक जो भी गने जीले में इस्तित हैं तो चलिए हम सब दर्शन करने चलते हैं यहां हमने मातक करणी वा उनके चुहे जीने इस्तानी बासा में काबा कहते हैं इनके लिए भी परशाद दिया है माना जाता है कि यहां 25,000 से भी ज़्यादद चुहे हैं यह चुहे देपावन स्टारेन के वनसेज हैं जहां देखेंगे वहीं काबा ही दिखाई देंगे यहां साथ सफेद काबा हैं जो बहुत कम दर्शन देते हैं कहा जाता है कि सफेद काबे हमें दिख जाए तो हमारी हर कामना पूरी होती है यह बहुत प्राचिर मंदिर है इस मंदिर की स्थापना आज से साड़े छैसो वर्स पहले हुई थी इस मंदिर में सभी दर्वाजे वखिडग्या चांदी से बने हुए हैं जाता है यहां मातारानी कि दिव्य जोत हो रही है और साथ ही हम मंदिर के परिकर्मा कर रहे हैं माना जाता है कि यहां चूहों का जूथा पानी पीने से सारे रोक दूर होते हैं और साथ ही हमें मातारानी के बहुत अच्छे से दर्शन हुए है हम यहां मंदिर के परिकर्मा कर रहे हैं और साथ ही चूहों को परसाद भी दिया कर रहे हैं यहां इतने चूहे हैं कि मुझे तो समल समल के चलना पड़ रहा है देखो यहां दो चूहें लडाई भी करें और बाकि सब खापी के मस्त सो रहे है कि यहां मैंने और सासु जी ने दीवी जोद के दर्शन की है झाल झाल अभी हम साथ मावडी के मंदिर जा रहे हैं और वहाँ परशाथ चड़ाया चूहे तो यहाँ पूछो ही मत जै माता रानी जै करनी माता झाल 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 पहाँ पूहे हैं झाल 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 यहां हमने चूंग को परशाद दिया और फिर मंदिर से बाहर आए थोड़ी बहुत फोटोज वीडियोज भी क्लिक की और मंदिर के बाहर पहुत सी दुकाने हैं तो मैंने भी थोड़ी बहुत शॉपिंग करे ली फिर हमने वापसे ली माता राने का फिर से बुलाया आया तो हम जरूर पढ़ारेंगे ये व्लोग आपको कैसा लगा मुझे जरूर कॉमेंट में बताएगा और आपको कैसे वीडियो चाहिए कैसे वीडियो पसंद है ये भी मुझे जरूर बताएगे तब तक के लिए खमा गणी सा जैम आता दी